हेलो फ्रेंड गूद मॉर्निंग मैं पहुच चुकी हूँ मेरट आपने जो लास व्लॉग देखा था वो सुबह का था बट वो मेरट नहीं पहुची थी मैं और अभी मैं मेरट पहुच चुकी हूँ स्टेशन से उतर गई हूँ और ममी पापा मुझे कार से लेने आ भी गए है तो बस अब हम लोग घर के लिए निकल चुके हैं और आप लोग सोच रहे होंगे मेरे हस्बिन नहीं आए लेने के लिए तो हाँ मेरे पती दियो मुझे लेने नहीं आए क्यों नहीं लेने आए देखा है वो बिलकुल सच मैंने लिखा है क्यों लिखा है आपको सब कुछ आगे पता चलेगा तो हम लोग सुबा ही आ गए थे मतलब दुपहर हो गई थी मेरी ट्रेंज जो है वो बहुत ज़्यादा लेट हो गई थी तो मैं आ गई थी घर दो धाई बजे के आसपास उसक मैं निकाल के मैं थोड़ा सा अन पैक कर लेती हूँ तो वही मैं यहां पे सÑरी मिठाईं जितना मपी ने दी थी वो वुर्या निकालकर के पापा जी भी यहां बैठे ते बाते कर रहे थे तो वही हमलोग अब शाम का टाइम है चैका तो मैंने इसलिए निकाला है और कि बापने देखा मैं घर आई तो मेरे हजबन नहीं नहीं थें एक्शली वो अपनी सिस्टर के वहां गये थे मिलने के लिए मतलब मेरी जा सिस्टर इंलो है उनसे मिलने के लिए गए थे इसलिए वो आपको नहीं दिखाई दिये और वो मुझे लेने भी नहीं आ पाए उनको आने में थोड़ा सा लेट हो गया था इसी वज़े से और मैं यहां पर सब को टेस्ट करा रही हूं मम्मी लेटी थी सो रही थी एक्टरी बहुत ज़्यादा ठंड है यह यह ग्रीन कलर का एक लड़ू होता है ड्राइफूट का लड़ू होता है वह उसको बहुत ज़्यादा पसंद है तो वह वही बोल रही थी मुझे वही खाना है तो मैं उसको वह पील गर के दे रही हूं अब जाओंगे मैं चाय बनाने के लिए फिर हम सब लोग साथ में बै पान है अब आल गब सुसरे नहां और भादंगे मैं नहां तो अभी मैं भी मिठाई लेकर के बैट गई हूँ और मैंने चाय चड़ा दी है तो धीमी धीमी गैस मैंने कर दी है और अब मैं बैट के पहले खा लूँगे उसके बाद में जाके चाय भी लेकर के आऊंगी और आप लोग सोचेंगे कि आप लोग ने उन्चे कॉमेंट किया था कि आपके हस्बिन कहा है वो क्यों नहीं आए तो मेरे हजबन अपनी ममी के पास थे मतलब वो मेरट में थे वो मुझे लेने नहीं आए थे तीन साल हो गए मेरे हजबन अभी तक माई के नहीं आए है मतलब मेरे माई के तो तीन साल से कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि वो किसी ना किसी वज़े से नहीं आ पाते हैं तो मुझे अकेले ही आना जाना पड़ता है और चाय तो मैंने लाकर के रख दी है बट मैं अभी गई थी बीगु का दूर लेने के लिए और बीगु मेरे पिछे पिछे लगी हुई है उसको से यहां मस्ती करना बहुत अच्छा लगता है और अभी गुम्बी भी आने हैं हम सब लोग बैट करके हैं हम पे चाय पिएगे थैंक्यू सो मच आप लोगों ने मेरे जो मेरे ने प्रस्प्राइब का वीडियो डाला था आप मेरे लोगों करोड़को दियो आने हैं हम यहां मेरे ने रमाप खाया है प्रोब्स प्रोब्स तो चलिए आज आप लोग के कुछ नाम ले लेती हूँ तो पहला नाम है रीना, दूसरा नाम है रुची, तीसरा नाम है आवारा घुमकर, आननकुमार, कलपना शर्मा जी, करनकुमार, सोभना जी, थाइंक्यू सो मच आप लोग मुझे डेली कॉमेंट करते हैं उसके लिए थाइंक्यू सो मच रोस खान, रीता जी, ममता देवी, नेहा, सोनिया तो चलिए आज के लिए इतने नाम काफी हैं और फिर से एक बार बोलूँगे आप सभी को थाइंक्यू सो मच और हम लोग यहाँ बैठ करके चाय पी रहे हैं और बाते भी कर रहे हैं पीहू पता नहीं कहां चली गई, वो इदा उदर होगी अपने खिलवानों से खेल रही होगी झाल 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 क्योंकि आज दुपहर में मैं आई हूँ इसलिए मैंने जादा कुछ रिकॉर्ड नहीं किया है पीहू जली गई थी पॉटी तो वहीं मैं अभी वाश्रूम में गई हूँ मेरे रूम से अटैची वाश्रूम है तो वहीं पर मैंने उसको बिठा दिया था पॉटी के लिए और बस आज मैंने जादा कुछ भी व्लॉग नहीं किया है उसके लिए और आज का व्लॉग चला लीजेगा ऐसे ही खुश अच्छा लग जाए तो भी लाइक कर दीजेगा ना अच्छा लगे तो भी लाइक कर दीजेगा मेरे एफ़र्ड के लिए उसके लिए फिर से आपको एडवांस में थाइंक्यू बोल देती हूं तो बस अभी हम लोग चा चो अज़कर देती हूं और मैं मिलती हूं आपको कल अपने अच्छे से व्लॉग के साथ एक अच्छे energy full vlog के साथ तो चलिए इसी के साथ vlog finish करती हूँ मिलती हूँ कल तब तक के लिए bye bye take care and vlog please like करिएगा चैनल पर पहली बारा है तो subscribe कीजिएगा चलिए bye bye कर दूआ करते हूँ